सोमवार यानि की कल 14 दिसंबर को सोमवती अमस्या है जो तिशारियों की माने तो सोमवती अमवस्या का संयूग साल में तो या कभी कभी तीन बार भी बन जाता है इस अमवस्या को हिंदू धर में पर्व कहा गया है इस दिन विवाहित इस्त्रियों द्वारा अपने पती की लंबी उम्र की कामरा से व्रत किया जाता है। इस दिन मौन व्रत रहने से हजारों गाएं दान करने का फल मिलता है। जो तिश्चारियों की मारें तो सोमवती अमवस्या पर तीज स्थानों पर जाकर पवित्र नदियों के जल से स्नान करने की परंपरा है। लेकिन महमारी के जलते घर पर ही पानी में रंगा जल या अन्य पवित्र नदी का पानी में मिला कर नहाना चाहिए। 14 दिसंबर को साल की आंक्री अमवस्या है इस दिन सोमवार होने से सोमवती अमवस्या का संयूग बन रहा है साल 2020 में तीन सोमवती अमवस्या थी इससे पहले 20 जुलाई और 23 मार्च को सोमवती अमवस्या का संयूग बना था अब अगले साल 12 अप्रेल को ये संयूद बनेगा ये 2021 की पहली सुमवती अमवस्या रहेगे इसके बाद 6 सितंबर को साल 2021 की आग्री सुमवती अमवस्या होगे इस वीडियो में फ्लाल इतना ही ऐसी ही तमाम चानकारियों के लिए बूल सकाई को सबस्क्राइब करना ना पूले